मैं रखा दो नमबर नखी, इसका भी मैं LHS ही लेता हूँ, LHS में देखो क्या दिया हुआ दिया है आपका X प्लस Y प्लस 2Z, फिर है X, फिर है Y, चलिए फिर Z, Y प्लस Z प्लस 2X, Y, Z, X, Z, प्लस X प्लस 2Y चलिए एक काम करते हैं, मैं लाना है 2 इंटू X प्लस Y प्लस Z का होल क्यों तो अगर मैं यहाँ पे लिखो कि C1 के जगापर C1 प्लस C2 प्लस C3, तो देखो इसका फाइदा क्या है C1 C2 C3 को जड़ेंगे, तो 2X, 2Y, 2Z होगा, और 2 को कॉमन कर लेंगे, तो 2X प्लस Y प्लस Z हो जागा, 2 इंटू X प्लस Y प्लस Z चलिए, तो यहाँ पे 2 इंटू X प्लस Y प्लस Z, समझ गयाना है क्या की है, इन तीनों को जोड़ा है तो यहाँ से 2X, 2Y, 2Z होगा, 2 कॉमन करके लिख दिया, उसी तरह से यहाँ भी हो जागा, यह तीनों को जोड़ने से 2 इंटू X प्लस Y प्लस Z, फिर अगला भी वही आ जागा, 2 इंटू X प्लस Y प्लस Z, ठीक है, और बाकी दोनों को ऐसी रग दो, मतलब कि C2 C3 को X, Y प्लस Z प्लस 2X, फिर है X, Y, Y, Z प्लस X प्लस 2Y, ठीक है, चलिए, अब इसको बाहर निकाल लेता है, लिखेंगे, टेकिंग आउट, टेकिंग आउट, टेकिंग आउट, 2 इंटू X प्लस Y प्लस Z, फ्रॉम, फ्रॉम, सीवन, से बाहर निकालता है, चलिए, तो 2 चलिए common निकाल लेते हैं तो यहाँ पच्छेगा 1 1 1 फिर x y y plus z plus 2x y x z plus x plus 2y ठीक है अब देखो इसके बाद मैं लिखता हूँ ज्यादा 0 लाने के लिए मैं लिखता हूँ कि r1 के जगह पर r1 minus r2 r1 minus r2 और r2 के जगह पर r2 minus r3 यह करते हैं ठीक है चलिए अब देखें क्या होता है 2 into x plus y plus z यहाँ देखो 1 में से 1 गया 0 अब देखो इसमें से इसको घटाओगे तो आपका minus का x minus का y minus का z हैगा तो minus common करके लिए देथा हुँ मैं देखो इसमें से गटाओगे तो इस सिर्फका यहाँ से मैंनस का e x plus y minus of mine क करके लिए देता है मैंनस का x plus y plus s समझ करणा और इसमें से x plus y plus z को c r1 और r2 से common कर लेते हैं लिखेंगे taking out taking out x plus y plus z from from r1 and r2 r1 and r2 से दोनों जगह से निगालते हैं चलिए निंक लेगा तो cube हो जा गए हापे न 2x plus y plus z का whole cube क्योंकि एक बार पहले से हैं और दो बार निंकल गया से c r1 और r2 से 0 minus 1 0 0 1 minus 1 1 x z plus x plus 2 1 अब दिखते हैं expanding along expanding along expanding along expanding along c1 c1 के respect में इसका विश्थार कर देता है expand कर देता है 2 into x plus y plus z का whole cube c1 में सिर्फ 1 को ही लेना होगा या column यह रह जाएगा यह आपका बच जाएगा minus 1 g दो 1 minus 1 cross multiply करेंगे 1 इन आएगा यारी के 2 into x plus y plus j ता whole cube यही रह जाएगा आपका answer तो यहीं ना मैं प्रूब करना था चलिए अगला को